नमस्कार दोस्तों, स्वागत है PH patho Hub में। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। हम डिटर्मिनेशन ऑफ Bile pigment और यूरोबिलिनोजन, इससे पहले हम लोगों ने बाइल साल्ट देख लिया है, मतलब कि हम यूरिन एनालिसिस कर रहे हैं, रूटीन यूरिन टेस्ट कर रहे हैं और रूटीन यूरिन टेस्ट के अंतर्गत जितने भी टेस्ट आते हैं मैंने सबको बारी बारी से आप लोगों को थ्योरी बताया है, प्रैक्टिकल भी कुछ कुछ अपलोड है, आप चाहे तो देख सकते हैं। आइए हम सभी आगे बढ़ते हैं। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मैं ऐसे बहुत छोटे समय में, बहुत कम समय में आप लोगों को टॉपिक समझाने की कोशिश करता हूं और आप इससे बखूबी notes भी अपने आप के लिए तैयार कर सकते हैं। जो शॉर्ट notes होते हैं जब आपको एग्जाम दे रहे हो, आपको प्रिपरेशन में सहायता प्रदान करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बेसिक क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आप बता दीजिए। एक मैं बता दे रहा हूँ कि जॉन्डिस अगर रहेगा तो जॉन्डिस में जनरली हम लोग Bile pigment, बाइल साल्ट ये सब देखते हैं। हमारे कंजक्टिवा जो आँख वाले हैं वो थोड़ा पहले ये येलो टाइप में पड़ जाता है, हमारा स्किन थोड़ा येलो टाइप में पड़ जाता है। तो मतलब क्या होता है जनरली हमारे Bile pigment वो हमारे शरीर में बढ़ जाता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं क्लिनिकल सिग्निफिकेंस में। और आगे जब हम बढ़ते हैं और इसमें हम रिक्वायरमेंट की बात करते हैं, मैं दो दो टेस्ट इसमें एक ही साथ आप सबको करके दिखा रहा हूँ। रिक्वायरमेंट में क्या क्या है, टेस्ट ट्यूब लगेगा, पॉस्चर पिपेट लगेगा, 10 ग्राम पर डीएल बेरियम क्लोराइड लगेगा और फुनचेस्ट रिएजेंट और इरलिच रिएजेंट और फिल्टर पेपर और सेंट्रीफ्यूज मशीन आप लोगों का लग जाएगा। और इरलिच रिएजेंट और उसके बाद फुनचेस्ट, ये कभी-कभी टेस्ट नेम भी पूछे जाते हैं कि कौन सा टेस्ट किस विधि से होता है। तो Bile pigment के लिए फुनचेस्ट टेस्ट और यूरोबिलिनोजन के लिए इरलिच टेस्ट किया जाता है। तो कई बार ये पूछे जाते हैं, तो आप इसका बखूबी से जवाब दे दें, ध्यान रखें। छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इन्हीं सारी चीज़ों में घुमा फिरा कर बार-बार वो पूछा जाता है, तो आप ध्यान देंगे। दोनों टेस्ट बिल्कुल आसान है, एक ही में है, मैं आप सबों को बता देता हूँ। देखिए प्रोसीजर में क्या करना है, place 3 to 4 M L of urine in centrifuge tube by using Pasteur pipette. आप मतलब वन से फोर्थ एम एल तक आप ले लीजिए, मतलब थर्ड भाग भाग तक आप यूरिन ले लीजिए और उसको सेंट्रीफ्यूज कर दीजिए। सेंट्रीफ्यूज जैसे ही करेंगे दोनों में आपको equal amount of the barium chloride डाल देना है। उसके बाद मिक्स वेल अच्छी तरह से उसे मिक्स कर लेना है। सेंट्रीफ्यूज फिर से करना है 1500 आरपीएम पे फॉर 10 मिनट। जब आप बेरियम क्लोराइड डाल देंगे तो फिर से आप सबको क्या करना है, सेंट्रीफ्यूज करना है 1500 आरपीएम पर। आरपीएम का फुल फॉर्म नीचे जरूर बता दीजिएगा, कई बार आपको ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं जब आपके एग्जाम होता है, इंटरनल एग्जाम, छोटे छोटे बेसिक क्वेश्चन है। आरपीएम का फुल फॉर्म जरूर बता दीजिएगा। 1500 आरपीएम में ये 10 मिनट तक फिर इसे घुमाया जाता है। अब देखिए जब भी आप सेंट्रीफ्यूज करते हैं ना तो दो हमारे पास दो चीज़ें बच जाती हैं, एक तो सुपरनेटेड मतलब ऊपर का पार्ट और नीचे का सेडिमेंट। जो हमारा नीचे बच जाता है उसे सेडिमेंट कहा जाता है, जो ऊपर होता है उसे सुपरनेटेड कहा जाता है। तो सुपरनेटेड जो पार्ट होगा ना, हम उसको क्या करेंगे, एक आ, मतलब यूरोबिलिनोजन टेस्ट के लिए पहले हम लोग क्या कर रहे हैं, बाइल पिगमेंट कर रहे हैं और यूरोबिलिनोजन के लिए एक अलग टेस्ट ट्यूब में हम लोग निकाल लेंगे। आप चाहे तो अलग अलग भी सेपरेट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यूरोबिलिनोजन के लिए अलग से सुपरनेटेड पार्ट को निकाल कर रख देते हैं। Add one to two drops of the Funchess reagent the sediment. अब सेडिमेंट वाला जो बच गया है, मतलब bile pigment के लिए जो बच गया है, उसमें हम वन से two drop of Funchess reagent का डाल देते हैं। और सेकंड जो हमारा सुपरनेटेड बचा है, मतलब हम लोग जो यूरोबिलिनोजन के लिए कर रहे हैं, उसमें add about 0.5 M L of Ehrlich reagent. तो दोनों टेस्ट यही पता चल गया कि अगर हम लोग फुंचेस्ट कर रहे हैं bile pigment के लिए और यूरोबिलिनोजन के लिए इरलिच मेथड कर रहे हैं, तो दोनों में आप अलग अलग ट्यूब है हमारे पास, दोनों में आप आ, आप केमिकल रिएजेंट जो है वो डाल दें। फिर आगे बढ़ते हैं हम सभी। मैंने फिल्टर पेपर भी लिखा था, फिल्टर पेपर का यूज जनरली होता है उसे छानने के लिए, तो मैं जब प्रैक्टिकल बताऊंगा तो वो आपको ज़्यादा आसानी से समझ में आएगा। ऑब्जर्वेशन देख लेते हैं। जो सेडिमेंट वाला हमारा था, सेडिमेंट वाला कौन सा था आप सभी बताइए? हाँ, bile pigment वाला था। अगर कलर में हम लोगों को नो चेंज दिखेगा, मतलब किसी भी तरह का कोई कलर में चेंज नहीं है, तो bile pigment अब्सेंट होता है। अगर कलर चेंज दिखेगा तो चेंज दिखेगा तो कैसा दिखेगा, ग्रीन टाइप का दिखेगा, तो bile pigment प्रेजेंट। अब कितना ग्रीन दिखेगा तो ट्रेस दे सकते हैं, plus one, plus two, plus three, plus four, आपका जितना मन करे, आपको जैसा कलर दिखे, मन नहीं होना चाहिए, कलर जितना दिखना चाहिए। तो आप कलर चेंज जैसा जैसा आपको येलो टू ग्रीन दिखेगा तो आप उस तरह से आप इसमें रिजल्ट देख सकते हैं। तो ये तो हो गई bile pigment की बात। अब यूरोबिलिनोजन की ऑब्जर्वेशन हम सभी देखते हैं। ये है सुपरनेटेड पार्ट, मतलब सुपरनेटेड पार्ट का यूरोबिलिनोजन। तो इसमें develop of pale pink colour अगर होता है इसमें पिंक कलर, तो यू तो यूरोबिलिनोजन प्रेजेंट, मतलब प्रेजेंट रहना चाहिए, कलर चेंज होना ये नॉर्मल है। और डेवलप ऑफ चेरी रेड, अगर पिंक से फिर रेड की ओर जा रहा है तो समझ जाएंगे कि यूरोबिलिनोजन इंक्रीज्ड है, आपके शरीर में बढ़ा हुआ है, तो फिर आप रेड के हिसाब से प्लस वन प्लस टू ऐसा करके रिजल्ट आप दे सकते हैं। तो ये बिल्कुल आसान सा टेस्ट था यूरोबिलिनोजन और किसके लिए, bile pigment के लिए। इसके पहले मैंने बाइल साल्ट का वीडियो बना दिया है। तो ये तीनों टेस्ट कई बार एक ही जगह आप लोगों को लॉन्ग क्वेश्चन में भी लिखने को आ सकते हैं और इससे कई कई छोटे छोटे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बनते हैं, तो आप इसको ध्यान रखें। बिल्कुल आसान मेथड सा टेस्ट है, कुछ नहीं करना है, एक टेस्ट ट्यूब ले लीजिए, यूरिन ले लीजिए और सोडियम क्लोराइड जो मैंने sorry barium chloride sorry sorry barium chloride ten gram per DL वो लेके दोनों में डालना है। फिर उसके बाद फुनचेस्ट रिएजेंट के लिए आपको फुनचेस्ट टेस्ट के लिए फुनचेस्ट रिएजेंट, इरलिच टेस्ट के लिए इरलिच रिएजेंट, ये सिंपल सा टेस्ट है। अब उसमें कलर डेवलपमेंट देखना है कि कलर क्या है, एक तो ग्रीन होगा और इसमें क्या होगा, रेड होगा, पिंक होगा, तो आप इसको समझ जाएंगे बहुत आसानी से। बिल्कुल आसान टेस्ट है, आप कर सकते हैं।
उम्मीद है समझ में आया होगा। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए। आप लोग वीडियोस तो देख रहे हैं, चैनल को पसंद भी कर रहे हैं, आपके सपोर्ट होगा तो हमें थोड़ा सा अच्छा लगने लगेगा। आप सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, नीचे कमेंट करना ना भूलें। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो शुरू करूंगा आप सबों के लिए, हर microbiology के लिए, फिर मैं एनाटॉमी फिजियोलॉजी के लिए भी कुछ कुछ, और फिर आप सबों के लिए मैं Paracytology के लिए भी वीडियोस बनाऊंगा, फिर हिस्टोपैथोलॉजी के लिए भी मैं जो जो कोशिश कर रहा हूँ धीरे धीरे वो होगा। और बहुत जल्द आप सबों को एक वेबसाइट भी मिलेगी जिसमें आपको पूरे पूरे notes भी मिलेंगे। तो सबों का तहे दिल से धन्यवाद।